नाज़रीन आदाब, मैं डॉक्टर मुसर्रत जहाँ, एसोसिएट प्रोफेसर, शोबे उर्दू, मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी। आज हमारे लेक्चर का मौजू है Karbal Katha Shumali Hind ki Ek Aham Tasneef। इस मौजू के तहत हम शिमाली हिंदुस्तान की बाज़ नसरी तहरीरें के हवाले से गुफ्तगू करेंगे। आगे चलकर वहाँ की एक अहम तसनीफ़ करबल कथा पर तफसील से रोशनी डालेंगे। नाज़रीन, फोर्ट विलियम कॉलेज से क़ब्ल उर्दू एक नौखेज़ ज़बान थी। उन दिनों शिमाली हिंद में नसरी अदब की सूरत गरी हो रही थी। उसमें अरबी और फ़ारसी ज़बान के अल्फाज की आमेज़िश कसरत से थी। इस सूरत हाल में उर्दू दूसरी हिंदुस्तानी ज़बानों से इस्तिफ़ादा करते हुए निखरने, संवरने और अपनी मुनफरिद शनाख्त कायम करने की जदोजहद कर रही थी। उर्दू के तरक्की पसंद नाक़िद सैयद एहतशाम हुसैन अपनी मायानाज़ किताब उर्दू अदब की तनकीदी तारीख़ में उर्दू के इब्तिदाई दौर के हवाले से लिखते हैं कि लिसानियात के उलमा ने दिल्ली के आसपास की उर्दू ज़बान के बारे में जो कुछ लिखा है उससे मालूम होता है कि बोलचाल के लिए ये ज़बान एक तरक्की पज़ीर शक्ल में बहुत दिनों से राइज थी और आपस के ताल्लुकात में बहुत सी ऐसी कहावतें, ऐसे मुहावरे और जुमले पैदा हो गए थे जो अवाम से उसके ताल्लुक़ का पता देते हैं। शिमाली हिंद में अठारहवीं सदी के निस्फ़ अव्वल में कई नसरी तसनीफ़ात की मुख्तलिफ़ नौ किस्म की तहरीरें सामने आईं। दीबाचे, उर्दू शायरों से मुतल्लिक़ तज़किरे, लुग़ात और तर्जुमे वग़ैरह उर्दू नस्र की इब्तिदाई शक्ल में मौजूद हैं। Karbal Katha Shumali Hind की पहली नसरी तसनीफ़ तस्लीम की जाती है। उर्दू नस्र के इब्तिदाई दौर के मुसन्निफ़ीन में फ़ज़ल अली फ़ज़ली का नाम अहमियत का हामिल है। फ़ज़ली से मुतल्लिक़ मालूमात तारीख़ व तज़किरे की किताबों में कम ही मिलती हैं। ये अंदाज़ा किया जाता है कि फ़ज़ली 1710 ईस्वी में पैदा हुए होंगे। वो 1750 ईस्वी में हयात थे। उसके बाद के हालात का पता नहीं चलता।
फ़ज़ली की तर्जुमा शुदा तसनीफ़ करबल कथा में चीदा चीदा दकनी ज़बान के अल्फाज और मुहावरे मिलते हैं, लेकिन इसके बावजूद मुहक़्क़िक़ीन की राय है कि वो शिमाल के रहने वाले थे। फ़ज़ली फ़ारसी ज़बान के अच्छे वाकिफ़कार थे। करबल कथा में फ़ारसी के अशार, अल्फाज और अरबी ज़बान में इबारतें मिलती हैं। इसकी दो वजूहात हो सकती हैं। अव्वल, उस ज़माने में उर्दू फ़ारसी आमेज़ होती थी। दोम, इस तसनीफ़ का पस मंज़र मजहबी नौइयत का है। मुल्ला हुसैन वाइज़ काशफ़ी जो ईरान का रहने वाला था, उसकी मादरी ज़बान फ़ारसी थी और फ़ारसी में ही उसने रोज़तुश-शुहदा रक़म की, जो तारीख़ी और मजहबी नौइयत की किताब है। उसे मुहर्रम के महीने में पढ़ा जाता था। रोज़तुश-शुहदा में हज़रत इमाम हुसैन की शहादत का बयान बहुत ही पुरदर्द अंदाज़ में पेश किया गया है। ताहम फ़ारसी होने की वजह से आम लोगों के लिए उसका समझना आसान न था। फ़ज़ली ने उसे उर्दू ज़बान में मुंतकिल करके कार नेक किया है और उसका नाम करबल कथा रखा। करबल से मुराद करबला और कथा का मतलब कहानी है, यानी करबला की कहानी। करबल कथा में मुक़द्दमा, दीबाचा, बारह मजलिस और ख़ात्मा की पांच फसलें हैं। पहली मजलिस में हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनकी अज़ीज़ अज़जान साहबज़ादी हज़रत फ़ातिमा और दोनों नवासों हज़रत इमाम हसन और हज़रत इमाम हुसैन का तारुफ़ पेश किया गया है। उन सब की मोहब्बत अटूट थी। मुसन्निफ़ ने उसे तमहीदी अंदाज से पेश किया है ताकि पढ़ने वाले का जहन पूरी तरह से तैयार हो जाए। करबल कथा की इस दूसरी मजलिस में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की साहबज़ादी हज़रत फ़ातिमा, उनके ख़ावंद हज़रत अली और उनके बेटे हज़रत हसन और हुसैन की क़ुर्बत और उनकी आपसी मोहब्बत का ज़िक्र किया गया है। करबल कथा के इस दूसरी मजलिस में हज़रत हसन और हज़रत हुसैन के किरदार को उभारा गया है। हज़रत फ़ातिमा की वफ़ात का बयान इंतहाई दर्द आमेज़ अंदाज़ में मौजूद है। इब्तिदा इस शेर से हुई है कि यह दूसरी मजलिस है सो उसमें सर बसर, खैरुन्निसा के मरने का यारो हवाल है। इस मजलिस में हज़रत फ़ातिमा की खूबियों को नुमायाँ किया गया है। हज़रत फ़ातिमा को अपने शौहर हज़रत अली से बहुत मोहब्बत थी। वो उनका बहुत एहतराम करती थीं। हज़रत हसन और हज़रत हुसैन से बीबी साहबा की मोहब्बत और उनके तईं फ़िक्रमंदी को भी उभारा गया है। तीसरी मजलिस में हज़रत अली, चौथी मजलिस में हज़रत हसन और पांचवी में हज़रत मुस्लिम बिन अकील की शहादत और विसाल का बयान है। छठी मजलिस करबल कथा का बहुत ही पुरअसर हिस्सा है। उसमें हज़रत मुस्लिम बिन अकील के दो फ़र्जंदों हज़रत मोहम्मद और हज़रत इब्राहीम की शहादत का बयान है। हज़रत मुस्लिम के उन दोनों फ़र्जंदों के
सर क़लम करके दरियाए फ़ुरात में बहा दिए गए थे।
करबल कथा का ये हिस्सा बहुत अहम है। सातवीं मजलिस में हज़रत इमाम हुसैन और हज़रत हुर की आपसी मोहब्बत को पेश किया गया है। मजलिस के इस हिस्से में हुर की शुजाअत और इमाम हुसैन से वफ़ादारी का बयान मिलता है। इस मजलिस की इब्तिदा इस तरह होती है। ये मजलिस है कि सातवीं तिस्मे हुसैन का, काबे से कूफे कूं सफ़र और हुर का हाल है। आठवीं मजलिस में हज़रत इमाम क़ासिम की शहादत का बयान है। करबल कथा का ये हिस्सा इसलिए भी बहुत पुरअसर और दर्दनाक हो गया है कि हज़रत क़ासिम का उसी दिन अक़द होता है और उसी दिन वो शहीद हो जाते हैं। ये सानहा कोई इत्तफाकिया नहीं हुआ था, बल्कि ये हज़रत क़ासिम, इमाम हुसैन और नई नवेली दुल्हन वगैरह सबों को मालूम था। उर्दू मरसिया गोयों ने वाक़यात करबला के इस दिन के मंज़र पर बहुत लिखा है। नवीं और दसवीं मजालिस में भी हज़रत अली अकबर इमाम हुसैन की शहादत के वाक़यात पेश किए गए हैं। ग्यारहवीं मजलिस में शीरखार अली असग़र की शहादत का बयान है। अली असग़र मासूम छोटे बच्चे थे, उन्हें प्यास लगी थी, लेकिन दुश्मनों ने तीर चला दिया था जिससे वो शहीद हो गए। बारहवीं मजलिस आखिरी मजलिस है जिसमें हज़रत इमाम हुसैन की शहादत का बयान इंतहाई पुरदर्द अंदाज में किया गया है। आपकी शहादत के साथ ही वाक़या करबला तारीख़ का एक बाब बन जाता है जो आज तक लोगों के दिलों और ज़हनों में महफूज है। इस हिस्से का आखिरी बाब बहुत ही रूह फरसा है, मुलाहिज़ा कीजिए। ऐ शिमर, जानता है कि आज कौन दिन है?
कहा, जुमा और रोज़ आशूरा। फिर फरमाया, पहचानता है कि कौन सी सात है? कहा, वक्त खुतबा और नमाज पढ़ने का। फरमाए कि इस वक्त ख़तीब मेरे दादा की उम्मत के मिंबरों पर खुतबे पढ़ते और नात मेरे दादा की कहते, और तुम मुझ पर ऐसा जुल्म करता। रसूल खुदा ने मुंह अपना मेरी छाती पर रखा और तू इस तरह मेरी छाती पर चढ़ बैठा। वो बोसे मेरे हलक पर दिया और तू शमशीर यहाँ चलाता। मैं रूह ज़करिया नबी अपने दाहिने तरफ और रूह यहिया बाएं तरफ अपने देखता, और तू मेरी छाती पर चढ़ा। ऐ शिमर, वक्त नमाज है, उठ मेरी छाती से कि मुँह तरफ किबला के करूं और दो रकत नमाज पढ़ूं कि मुझको नमाज में शहीद होना बाप से मीरास है। जबकि मैं नमाज में हूँ, जो चाहे सो कर। आह, तब शिमर लाइन सीने बेकीना इमाम पर से उठा और हज़रत इतनी ताकत रखते थे कि मुँह किबला तरफ करके नमाज में मशगूल हुए। वावीला शिमर मलून रू सियाह सब्र न किया। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। बारह मजलिसों के बाद पांच फसलें हैं, उनमें वाक़यात करबला के बाद के हालात कलमबंद किए गए हैं। करबल कथा की अहमियत हर दौर में रही है। फजली ने रोज़तुश-शुहदा से तर्जुमा करके इसे हयात जाविदानी अता की। जब ये तसनीफ़ मारिज़ वजूद में आई, उस वक्त ये अपनी नौइयत की पहली किताब थी। अलबत्ता रफ्ता रफ्ता मरसिए की शक्ल में इस वाक़ये को जुज़ियात के साथ पेश किया गया। फिर भी उर्दू अदब में तारीख़ी और लिसानी हैसियतों से करबल कथा की अहमियत मुसल्लम है। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, आज के इस तालीमी प्रोग्राम में जिसका उन्वान Karbal Katha Shumali Hind ki Ek Aham Tasneef पर हम लोगों ने गुफ्तगू की और इब्तिदाई दौर की जो नसरी तसनीफ़ थी उस पे गुफ्तगू करने के बाद फ़ज़ल अली फ़ज़ली की तसनीफ़ करबल कथा पे तफसीली गुफ्तगू हुई। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, आज के उन्वान पर मज़ीद मालूमात के लिए आप स्क्रीन पर दी जा रही किताबों का मुताला कर सकते हैं।
अज़ीज़ तलबा, मज़ीद जानकारी के लिए आप इस पते पर राब्ता भी कर सकते हैं। तलबा व तालिबात, आज के प्रोग्राम में फ़िलहाल इतना ही। आइंदा एक नए उन्वान के साथ फिर मुलाकात होगी। आदाब।